हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम विशाल है and welcome to my channel crypto with Vishal. तो गाइस, बिटकॉइन के बारे में अगर हम लोग बात करें तो करंटली जो बिटकॉइन है वो चल रहा है यहाँ पे 62,000 में। मंडे आया है, मंडे स्टार्ट हुआ है, वीक डे स्टार्ट हुआ है और बिटकॉइन के प्राइस में जो है हमें थोड़ा भी पंप यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। आज का जो वीडियो है हमारा गाइस, वो ऑलरेडी टाइटल आपने देख लिया होगा, वो दो चीज़ों से रिलेटेड है। एक है shiba inu और दूसरा है dogecoin. आज से गाइस तीन दिन पहले ही मैंने आप लोगों को dogecoin के बारे में एक वीडियो में बता दिया था। एक्चुअली अगर आपने देखा हो कि इस वीडियो के बाद काफ़ी सारे जगह पे पंप आपको और भी न्यूज़ मिलने लगी, जहाँ पे मैंने आप लोगों को बताया था कि मैंने 51,000 dogecoin यहाँ पे खरीदे और मुझे पूरे चांसेस हैं कि कुछ अभी बड़ा dogecoin में होने वाला है और एलन मस्क का ट्वीट भी बहुत ही जल्दी आने वाला है डॉज में और प्राइस जो है इसका वो पंप करेगा करेगा। मैंने एक्सपेक्ट उस दिन किया था पर उस दिन कुछ नहीं हुआ। उसके बाद जैसा कि उम्मीद थी सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे हुई हैं और एलन मस्क के ट्वीट भी आने लगे हैं और डॉज में जो लोग अभी तक बोल रहे थे यार पंप नहीं हो रहा, पंप नहीं हो रहा, अब मुझे लगता है कि उनकी जो परेशानी है वो थोड़ी सी यहाँ बेटर हुई होगी, क्योंकि 8-10% का जो पंप है वो डॉज में आ चुका है और आने वाले टाइम में और ज़्यादा पंप आएगा। इंपॉर्टेंट चीज़ें कुछ हुई हैं यहाँ पे। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं shiba inu की। shiba inu ने कल अपना ऑल टाइम हाई बनाया है यहाँ पे और बहुत बढ़िया यहाँ पे दिख रहा है, जिस हिसाब से चल रहा है। उम्मीद है कि इस साल के एंड तक एक पैसा जा सकता है shiba inu, जिस हिसाब से अभी चल रहा है। इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे फिलहाल ये हुई है क्योंकि shiba inu के बारे में जब आप बात करते हैं तो Shiba Inu completely community driven coin है। कम्युनिटी बहुत सपोर्ट करती है उसको, जिस वजह से उसका प्राइस बढ़ता है। जबकि मैं डॉज के बारे में बात करूं तो डॉज एक्चुअली में कम्युनिटी सपोर्ट डॉज का भी अच्छा है, पर उसके पीछे है यहाँ पे एलन मस्क। अब यहाँ पे एक यूजर है शिबा, shiba inu होल्डर्स, उन्होंने ये बोला कल एलन मस्क को। मुझे लगता है कि एलन मस्क जो थे ना कल बड़ा खाली बैठे हुए थे रिलैक्स मूड में, इसीलिए उन्होंने इतने सारे बम फोड़े। तो उनसे पूछा किसी ने कि Elon Musk how much Shiba you are holding. यहां पे एलन मस्क ने आंसर दिया नन। तो यहां पे एक चीज क्लियर हो गई कि एलन मस्क के पास कोई भी shiba inu कॉइन नहीं है, जिसके बाद उसके प्राइस में भी हमें यहाँ पे एक डंप देखने को मिला। जो प्राइस था वो नीचे की तरफ इसका इधर की तरफ आया है। अगर आप ये ट्वीट देखेंगे तो ये ट्वीट अराउंड 10 घंटे पहले का है और अगर आप यहाँ देखेंगे तो ये जो नीचे की तरफ भी गया है ये 10 घंटे पहले ही गया है। प्राइस में थोड़ा इसका डिप आ गया। पर shiba inu के बारे में एलन मस्क पे डिपेंडेंट नहीं है, कम्युनिटी सपोर्ट बहुत बड़ा है, जैसे मैंने बोला, तो लोग फिर से आएंगे, फिर से बाय करना शुरू करेंगे। बड़े बड़े उसमें वेल्स आ जाती हैं जो इसको बल्क में बाय कर लेती है, प्राइस इसका जो है पंप हो जाता है। पर एलन मस्क ने यहाँ पे क्लियर कर दिया है कि मेरे पास shiba inu नहीं है। अगली चीज़, जैसा कि हम लोगों को इंतजार था डॉज का, एक ट्वीट ऑलरेडी यहाँ पे जो था मैंने आप लोगों को बताया था, यहाँ पे ऊबर ने ट्वीट किया था एक, तो वहाँ पे ऊबर ने बोला था ट्वीट करके कि एलन मस्क को बोला था कि हमें लगता है कि आप सबसे पहले ट्रिलियनियर जो है वो बनेंगे with the help of SpaceX. तो वहाँ पे एलन मस्क ने बोला कि नहीं भाई, उसकी वजह से नहीं बनूंगा मैं, मैं डॉज की वजह से बनूंगा, जिसके बाद थोड़ा हमें जो स्पाइक है डॉज के प्राइस में दिखा था। तो कल फिर से यहाँ पे जो स्लम डॉग मिलेनियर है, आप लोगों को पता होगा इनके बारे में अगर डॉज को फॉलो करते हैं तो ये एक मिलेनियर है जो कि खाली प्योरली डॉज से जो बने हैं, और इन्होंने एक लिंक था जो कल शेयर किया था, एक सर्वे था यहाँ पे जिसमें बताया गया था कि यूएस के अंदर जो डॉज को अडॉप्ट करने का रेट है वो डबल है रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से यहाँ पे। तो इसके रिवर्ट में एलन मस्क ने एक और यहाँ पे ट्वीट किया, तो इन्होंने बोला कि यहाँ पे कि lots of peoples I talk to on the production line at Tesla और building rockets at SpaceX own Doge. कुल मिला के ये यहाँ पे क्या बताना चाह रहे हैं कि बहुत सारे ऐसे इनके जान पहचान के लोग हैं जो चाहे टेस्ला की हम लोग बात करें या स्पेसएक्स से हैं, वो फाइनेंशियल एक्सपर्ट नहीं है और ना ही सिलिकॉन वैली की तरह बहुत बड़े कोई टेक्नोलॉजी ड्रिवन है। इसीलिए मैं डॉज को सपोर्ट करता हूं क्योंकि वो लोग, उन्होंने डॉज को बाय करा हुआ है। तो डॉज कुल मिला के इनका बोलना ये है कि जो डॉज है वो एक नॉर्मल आम आदमी का कॉइन है, वो जिसको बहुत ज़्यादा टेक्निकल चीज़ों के बारे में नहीं पता है, फाइनेंशियल एक्सपर्ट नहीं है, उसका है dogecoin. तो ये एक उम्मीद थी कि डॉज के बारे में एक ट्वीट आएगा और एक और ट्वीट का मुझे यहाँ पे इंतज़ार है अभी, वो बड़ा ट्वीट होगा जिसके बाद हम लोग बोल सकते हैं डॉज का प्राइस टू एक्स जाने के पूरे पूरे आसार हैं और वो कुछ ना कुछ इंटीग्रेशन टेस्ला के साथ डॉज का होगा। वो एक ट्वीट है जिसका मैं इंतज़ार कर रहा हूँ और जिसके लिए मैंने ये मेरे 51,000 dogecoin खरीद के रखे थे कि जब एटलीस्ट टू एक्स आएगा तभी मैं इनको निकालूंगा, टू एक्स से पहले मैं इन्हें एटलीस्ट नहीं निकालने वाला। पहले मैंने आप लोगों को वीडियो में बोला था शॉर्ट टर्म के लिए खेलेंगे हम लोग, पर शॉर्ट टर्म खेलने का मतलब उसी दिन था, या तो उस दिन या अगले दिन तक कुछ बड़ा पंप आता, पर दो दिन तक आया नहीं। तो मैंने सोचा जब होल्ड ही करना है तो थोड़ा सा लंबे टाइम के लिए करें, वो चाहे एक महीना हो, दो महीना हो या एक साल हो। उससे पहले अगर कुछ लगा कि कुछ बड़ा अपडेट जल्दी डॉज में नहीं आ रहा है तो हम निकाल देंगे। फिलहाल अराउंड अगर मैं आपको अभी बोलूँ तो करंटली मैं हज़ार डेढ़ हज़ार डॉलर का मेरे को जो प्रॉफिट है वो अभी हो ही रहा है डॉज में तीन दिन के अंदर। सही टाइम पे सही कॉल लेंगे आप तो डेफिनेटली आपको क्रिप्टो में फ़ायदा होगा, पर अगर आप गलत टाइम पे गलत कॉल लेते हैं तो हमेशा आपको क्रिप्टो के अंदर नुकसान ही होगा। ऐसा बहुत सारे लोग ऑलरेडी यहाँ पे देख चुके होंगे। तो ये था गाइस अपडेट डॉज और shiba inu के प्राइस में एलन मस्क के ट्वीट के बारे में जो एलन मस्क ने यहाँ पे करा है और जिनसे दोनों के प्राइस में हमें यहाँ पे फर्क देखने को मिला है। अगर मैं एक बार हम पेज को हिट कर दें तो शिबा का जो प्राइस है वो फिर से थोड़ा सा जो है यहाँ पे डाउनफॉल की तरफ जा रहा है, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं। और डॉज के प्राइस के बारे में बात करें तो एक बार फिर देख लेते हैं, 8.61 था डॉज का प्राइस जो है ऑलमोस्ट अभी उसी जगह पे हल्का सा जो है डॉज में भी यहाँ पे डिप आया है। बाकी एक बार जब भाई मार्केट खुलेगा, कुछ अगर बड़े अपडेट्स दोनों में यहाँ पे आएंगे तो हमें अच्छा पंप जो है देखने को मिल सकता है। अभी भी एक और मैंने गाइस ट्वीट भी किया था मेरे यहाँ पे, अगर आप लोगों ने वो ट्वीट नहीं देखा है तो ज़रूर एक बार ट्वीट पे आप लोग भी आपकी तरफ से रिवर्ट करिएगा। तो मैंने ट्वीट बेसिकली ये किया था कि क्या लगता है डॉज पहले एक डॉलर पहुंचेगा या shiba inu यहाँ पे एक रुपये पॉइंट जीरो वन यानी कि एक पैसा पहुंचेगा। तो ऑलमोस्ट अगर मैं इस पे बोलूँ तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट लोगों का रिप्लाई आया है। एक बार आप लोगों का भी जो ओपिनियन हो वो मुझे यहाँ पे ज़रूर बताइएगा। तो ये था गाइस हमारा आज का वीडियो, पसंद आया आपको तो इसको लाइक और शेयर जरूर करेगा। चैनल में अगर आप नए हैं, आगे भी मेरे वीडियोस देखना चाहते हैं, ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you friends.